Hello guys, welcome to Naukri Study. स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Naukri Study में। जेपीएससी जेएसएससी के लिए झारखंड सामान्य ज्ञान, झारखंड जनरल नॉलेज के तहत आज देखेंगे झारखंड का सामान्य परिचय, यानी कि झारखंड के इंट्रोडक्शन से क्वेश्चंस किस प्रकार से आते हैं। वन लाइनर क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करेंगे जो कि झारखंड से जीके से संबंधित होंगे। जेपीएससी और जेएसएससी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्वेश्चन नंबर वन है, बिहार के कितने भूभाग को काटकर झारखंड राज्य का गठन किया गया? आप सभी को पता होगा कि बिहार राज्य से कटकर ही झारखंड राज्य बना है पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को। तो कितना परसेंट भूभाग आने की कितना परसेंट भूमि, कितना परसेंट धरती को काटकर बनाया गया? तो forty five point eight zero percent भूमि को, बिहार के जितने भूमि थी उनके forty five point eight zero percent भूमि को काटकर नए राज्य झारखंड का निर्माण किया। क्वेश्चन नंबर टू, झारखंड की औद्योगिक राजधानी कहाँ है या फिर क्या है? तो जमशेदपुर। जमशेदपुर झारखंड की औद्योगिक राजधानी है। राजधानी तो आपको पता होगा रांची। क्वेश्चन नंबर थ्री, झारखंड राज्य का अक्षांशीय विस्तार क्या है? तो इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकंड से पच्चीस डिग्री उनसठ उन्नीस मिनट पंद्रह सेकंड। क्वेश्चन नंबर फोर, झारखंड राज्य का देशांतरीय विस्तार है? तो आंसर होगा तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट से सतासी डिग्री संतावन मिनट। क्वेश्चन नंबर फाइव, उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर झारखंड राज्य का विस्तार कितना है? तो उत्तर से दक्षिण दिशा में तीन सौ अस्सी किलोमीटर, तीन सौ अस्सी किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर झारखंड राज्य का विस्तार है? आंसर होगा चार सौ तिरसठ kilometre, four hundred and sixty three kilometre. पूर्व से पश्चिम है और उत्तर से दक्षिण तीन सौ अस्सी किलोमीटर है, यानी कि पूर्व से पश्चिम ज़्यादा बड़ा है और उत्तर से दक्षिण छोटा है। इस प्रकार से आयताकार से बनाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड राज्य का भारत में क्या स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में स्थान पंद्रहवें स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर एट, झारखंड का कुल क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंटेज है? तो two point four two percent है झारखंड का कुल क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का। क्वेश्चन नंबर नाइन, झारखंड राज्य में अभी तक कुल कितने व्यक्ति मुख्यमंत्री पद पर आसीन हुए हैं? आंसर होगा छः व्यक्ति। सबसे पहले बाबूलाल मरांडी, फिर अर्जुन मुंडा, फिर मधु कोड़ा, फिर शिबू सोरेन है और हेमंत सोरेन है अभी, और इसके पहले थे रघुवर दास। कुल मिलाकर छह लोग हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, झारखंड राज्य में कुल कितने संसदीय सीटें हैं? तो संसदीय सीटें के अंतर्गत सभी आ जाएंगे, लोकसभा के चौदह सीट और राज्यसभा के छह सीट, कुल मिलाकर बीस सीट संसदीय सीट है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, झारखंड राज्य निर्माण के समय कुल जिलों की संख्या कितनी थी? अठारह जिले थे, बाद में चार जिले बने और अंत में दो जिले रामगढ़ और खूंटी का निर्माण किया गया। क्वेश्चन ट्वेल्व, झारखंड राज्य का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? आंसर होगा पश्चिमी सिंहभूम। क्वेश्चन थर्टीन, झारखंड राज्य का सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? सही आंसर होगा चतरा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, झारखंड राज्य में निवास करने वाली कुल अनुसूचित जनजातियों की संख्या क्या है? Thirty two. Question fifteen, Jharkhand राज्य का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा पंद्रह नवंबर। पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को झारखंड की स्थापना की गई थी, इसलिए पंद्रह नवंबर को स्थापना दिवस मनाया जाता है।